तो फाइनली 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 अपडेट आ चुकी है MoveOS 3 की कि कब अपडेट होगा आपका स्कूटर और MoveOS 2 में क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है। मेरे पास दो अपडेट है जो कि ola electric तरफ से आया हुआ है, तो मैं दोनों आपको फटाफट से बता देता हूँ इस वीडियो में। साथ ही साथ MoveOS जो 2.0 है उसमें क्या क्या प्रॉब्लम अभी लोग फेस कर रहे हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्या वो MoveOS 3 के साथ में सही होगा नहीं होगा उसके बारे में डिस्कस कर लिया जाएगा। तो इस वीडियो को एक बार डेफिनेटली पूरा आप देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे भावेश अग्रवाल सर ने ऑलरेडी एक पोस्ट किया हुआ है 14 घंटे पहले, जिसमें उन्होंने लिखा है कि MoveOS 3 लॉन्च होगा सभी के लिए दिवाली में इस साल। अब दिवाली में यार मतलब हम लोगों का वेट ये था ना कि 15 अगस्त पे हो जाएगा, लेकिन फिर से डिले हो गया क्योंकि दिवाली जो है वो 24 अक्टूबर को है और इस हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी लंबा समय चला गया, मतलब 2 महीने और इन्होंने खींच लिया इस हिसाब से। तो कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए, यही मैं कहूँगा। और यहाँ पर बता रहे हैं कि आप लोग जो MoveOS 2 के साथ में बहुत सारे एक्साइटिंग फीचर, फीचर को यूज कर रहे हैं, उसके साथ में और आपका एक्सपीरियंस बढ़ जाएगा MoveOS 3 आने के बाद। साथ में इसमें क्या क्या आएगा वो भी चलिए बात कर लेते फटाफट से। तो MoveOS 3 के साथ में आपको हील होल्ड आ जाएगा, इसके अलावा प्रॉक्सिमिटी अनलॉक आ जाएगा, मोड्स आ जाएगा, रीजन वी टू इसमें आ रहा है, मतलब कि जो आर बी एस आप यूज करते हैं रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम, वो कुछ एक अलग से अपडेटिंग है वी टू करके, क्योंकि यहाँ पर जो MoveOS 2 है नॉर्मल जो पहले था ना अपडेट, उसमें 90% बैटरी पे ऑलरेडी जो रीजन था वो एक्टिवेट हो रहा था, बट MoveOS 2 आने के बाद ये ऐसा नहीं हो रहा है। जब बैटरी लगभग चौहत्तर पचहत्तर परसेंट हो रही है तब जा कर के ऐसा हो रहा है, नहीं एक जब 102 किलोमीटर की रेंज पर आपके स्कूटर आ जा रहा है तब जा कर के ऐसा हो रहा है। तो ये एक गलत बात है। तो इसके ये प्रॉब्लम MoveOS 3 में सॉल्व होने वाली है, ऐसा भावेश सर ने ऑलरेडी कमेंट भी किया है और इसमें आपको देखने को मिल भी जाएगा क्योंकि रीजन वी टू एक अलग से अपडेट हो रहा है। साथ साथ हाइपर चार्जिंग भी ये लगाना स्टार्ट करेंगे दिवाली में। तो देखते हैं भाई साहब हम लोग की तरफ भी 2-3 दे दीजिएगा ताकि अच्छा रहेगा। इसके साथ साथ कॉलिंग फीचर आ जाएगा, की शेयरिंग का आ जाएगा, जैसे कि MoveOS 2 के साथ में आप की शेयरिंग नहीं कर सकते, यानी कि जो आपका ऐप्स है केवल आपके फ़ोन में अगर लॉगिन है तो आपके ही फ़ोन में लॉगिन होगा, दूसरे फ़ोन में लॉगिन नहीं होगा, यानी कि आप किसी और को परमिशन नहीं दे सकते हैं कि आपका वो स्कूटर अनलॉक करे, आपका वो चाहे क्यों ना फैमिली मेम्बर हो। लेकिन MoveOS 3 के साथ में ऐसा आ जाएगा कि आप अपना की शेयर कर सकते हैं। की का मतलब क्या हुआ, अपनी, अपना जो लॉगिन है ना वो एक से कई फ़ोनों में कर सकते हैं, वो व्यक्ति भी अनलॉक करके आपको स्कूटर को चला सकता है जिसको आप परमिशन देंगे। तो वो चीज़ आप कर पाएंगे MoveOS 3 में, जबकि ये MoveOS 2.0 के साथ में तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, क्योंकि मेरे फ़ोन में एक में लॉगिन है, जैसे ही मैं दूसरे में लॉगिन करता हूँ तो उसमें से लॉग आउट हो जाता है फर्स्ट वाले में से, और सेकंड वाले में लॉगिन हो जाता है।
तो ये प्रॉब्लम अभी हो रही है जो कि आगे चल के इस ये सॉल्व हो जाएगा। तो ऐसा भावेश सर ने ऑलरेडी किया, क्योंकि की शेयरिंग का मतलब वही हुआ, ये फीचर आएगा तो वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी। इसी के साथ साथ की शेयरिंग के बाद आपका कॉलिंग का फीचर मैंने बता ही दिया, और भी बहुत सारे न्यू फीचर यहाँ पे ले बताया जा रहा है कि मेनी न्यू फीचर सब देखते हैं, और मेनी न्यू फीचर में क्या आता है। Proud of Ola engineering for, तो जो ओला के इंजीनियर हैं उन पे भावेश सर को गर्व है कि वर्ल्ड क्लास का टेक एट स्पीड, मतलब कि स्पीड में काम कर रहे हैं। हमें नहीं लगता स्पीड में आप काम कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों का जो सिस्टम था वो शुरू में ही सब कुछ करके मिलता तो काफ़ी बेटर होता, लेकिन अब डिले कर करके नए नए अपडेट दिए जाए, ठीक है कोई बात नहीं। आ, एक अलग तरीके का मतलब लोगों के अंदर क्यूरियसिटी है कि भाई आएगा, अभी MoveOS 2 यूज कर रहे हैं कुछ दिन, फिर उसके बाद MoveOS 3 यूज करेंगे। अब हम बा-, बात करते हैं प्रॉब्लम क्या-क्या हो रही है MoveOS 2.0 अपडेट होने के बाद में। देखिए लोकेशन बहुत सारे लोगों का सही काम नहीं कर रहा है। एक्चुअली जो इनमें जो सिम लगा हुआ है वो उसका नेटवर्क जो है प्रोवाइडिंग सिस्टम वो सही से नहीं है, कहीं कहीं परफेक्टली काम करता है, कहीं कहीं सर्चिंग फॉर जीपीएस लिखता है। तो इसके लिए बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी कंटेक्ट करके अपने वाईफाई के थ्रू करवा लिया है, मतलब कि इनके जो आते हैं इंजीनियर वो वाईफाई पे सेट कर देते हैं आपके मोबाइल से, तो फिर ऐसा नहीं होता है। बट क्या क्यों कराएं भाई, हम तो कभी कराएं नहीं। मेरा ऑलरेडी कभी अच्छा काम करता है कभी नहीं करता है, मतलब लगातार अगर देखा जाए तो कभी मैं सर्च करता हूँ। पहली बात तो <laughs> मैप माई इंडिया की मैं थोड़ा सा बात करूँ, सही से काम नहीं करता है। अगर इसकी लोकेशन से आप कहीं जाना चाहें ना, आप कहीं और ही पहुँच जाएंगे। दूसरी बात आ, पता नहीं क्या क्या दिखाता रहता। तो गूगल से कंपेयरिंग और इससे कंपेयरिंग मैंने करके देखा है, काफ़ी बार मैंने चलाया है, मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम हो रही है। अभी भी मैं जो भी गाड़ी चला रहा हूँ इस टाइम पे भी मैं ऑलरेडी जीपीएस यूज कर रहा हूँ बाकायदे, और जीपीएस यूज करने के टाइम पे मुझे दिक्कतें आती हैं। मैंने दोनों पे किया, कहीं कहीं बहुत अच्छा काम करता है, कहीं कहीं गड़बड़ भी काम करता है। तो इसमें जो लोकेशन सही से है उस पर ठीक काम करता है, कहीं कहीं नहीं ठीक काम करता है। तो ये प्रॉब्लम है अभी फ़िलहाल में मैप माई इंडिया के साथ में। और साथ साथ जीपीएस में काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम, मुझे नहीं बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम है, सही से काम नहीं करता, यानी कि नेटवर्क का इशू है। साथ ही साथ बात करें बैटरी ड्रेनिंग का, तो MoveOS 2 आने के बाद बैटरी हमारी ही नहीं बहुत सारे लोगों की ड्रेन जल्दी हो रही है। और वजह क्या है, थोड़ा सा जो म्यूजिक फीचर बाकी सब मिले हैं तो आप म्यूजिक अगर फुल करके बजाते हैं तो उसमें आपका होगा। दूसरी बात आपको बताएं, रेंज आपको अधिक से अधिक अचीव करने के लिए एक्सीलरेट और डी एक्सीलरेट सिस्टम पे आप गाड़ी को चलाइए, अधिक से अधिक आप रेंज अचीव कर पाएंगे। यानी कि जब वहाँ पे रेड का सिंबल शो होता है ना, जैसे आप एक्सीलरेट करते हैं तो रेड का सिंबल शो होता है, मतलब बैटरी आपकी कंज्यूम हो रही है। आप उसको जैसे ही डी एक्सीलरेट यानी कि बैकवर्ड घुमाएंगे तो उस टाइम पे क्या होगा, आपका वहाँ पे ग्रीन सिंबल बन जाएगा। तो जैसे 60 पे आपने चला दिया, 70 पे आपने चला दिया, वापस फिर बैक करके एकदम आराम से स्टॉप करें, जब ग्रीन पे हो तो उसी पे स्टॉप करे रहिए, आपका जो गाड़ी होगा वो बैटरी कम से कम कंज्यूम करना चालू करेगा। तो इस तरीके से आप करके चलाएंगे तो अधिक से अधिक आपको रेंज मिल जाएगी। जैसे कि आप, मैं ऐसे ही चलाता हूँ, कभी भी मतलब नॉर्मल मोड में अगर 80, 70, 75 की स्पीड मेरे पास है तो 100-150 किलोमीटर की रेंज में निकाल सकता हूँ आराम से। उसके लिए ये सिस्टम आपको यूज करना ही पड़ेगा। तो वो ये मेरा सजेशन है, आप करके देखिए, ऑलरेडी आपको अच्छी खासी रेंज मिलेगी। तो ये था प्रॉब्लम वाली बात। और बाकी की चीज़ों की बात करें ब्लूटूथ की, तो अच्छी खासी कनेक्टिविटी है, कोई मुझे इशू अभी तक नहीं हुआ। म्यूजिक का बहुत अच्छा है, लाउड है। बहुत सारे लोगों को म्यूजिक पसंद होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं है। मुझे, मेरा तो फेवरेट है। वजह क्या है कि मैं लॉन्ग लॉन्ग रूट पे जाता हूँ और नाइट में चलाता हूँ, तो मुझे क्या है, मैं एनी टाइम म्यूजिक मेरा एक्टिवेट रहता है गाड़ी में, तो हमेशा मेरा म्यूजिक चलता है, ये चीज़ है। और कभी म्यूजिक बंद नहीं होता। मैं क्योंकि रात में ड्राइव करता हूँ तो अकेले होता हूँ, तो वो मेरे लिए एक बात किया जाए तो हम सफ़र टाइप का है, तो हमारे लिए म्यूजिक बहुत अच्छा है। क्रूज कंट्रोल हमारे लिए बहुत बेस्ट है। क्रूज कंट्रोल मैं काफ़ी यूज करता हूँ, 75 73 के बीच में क्रूज कंट्रोल एनी टाइम मैं लगा देता हूँ ऐसे, क्योंकि रास्ता रात में खाली होता है तो अपना चलता रहता है। और उसके साथ साथ कभी भीड़ होगी तो 10-20 पे भी, मतलब 20 पे क्रूज कंट्रोल ऑलरेडी एक्टिवेट होता है, 20 तक क्रूज कंट्रोल मैं कर देता हूँ जब एकदम बिल्कुल खाली रहा। तो ज़्यादा मैं क्रूज कंट्रोल यूज करता हूँ। तो जितने फीचर हैं उसको हम यूज कर रहे हैं, अच्छा खासा सब कुछ अच्छा खासा चल रहा है। एक ही फीचर जो अच्छा खासा नहीं चल रहा था वो मैंने आपको बता दिया। बाकी बात करें और भी किसी चीज़ की, तो इसमें अभी कोई मुझे ख़राबी देखने को नहीं आई है। रेंज का जिनको इशू है वो लोग इस तरीके से जैसे मैंने बताया वैसे कर सकते हैं। दूसरी अपडेट की बात करें तो जो दूसरी अपडेट है वो आप ही लोगों ने किया है और काफ़ी अच्छी बात है कि इतना ओला स्कूटर चल चुका है। आप देख लीजिए एक बार। तो यहाँ पर भावेश सर ने ट्वीट किया है कि हम लोगों ने जो स्कूटर है वो लगभग सौ मिलियन किलोमीटर से ज़्यादा चला दिया है। तो ये एक अच्छी बात है भाई, हमने भी काफ़ी अच्छा खासा चलाया स्कूटर को। मेरा छः दिन स्कूटर सर्विस सेंटर था, क्योंकि आप सबको पता होगा हाइपर मोड टेस्टिंग के टाइम में मेरा स्कूटर गिर गया था, जिससे उसकी बॉडी में जगह जगह पे स्क्रैच आ गया था, जिससे मैंने पूरी बॉडी ही चेंज करवाई थी। तो कुल खर्चा मेरा उन्नीस हज़ार तीन सौ चौंतीस रुपये का आया था, जिसमें मैंने दो सौ संतानवे रुपये पेड किया था, बाकी इंश्योरेंस ने दिया था। तो ये तो था। और बात करें बाकी उसके बाद चलाने की, तो लगभग एक महीने में मैंने भी स्कूटर को तीन हज़ार किलोमीटर के आसपास चला दिया है। उनतीस सौ तिरपन किलोमीटर चल चुका है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देख सकते हैं आप सबके सामने उनतीस सौ तिरपन तिरपन किलोमीटर मिल जाएगा आपको देखने को। तो मैंने इतना चलाया है। ये एक बड़ी अफसोस वाली बात लगती है, पच्चीस मई जो बगल में पर्चे जान दिखा रहा है यार, जब से मैंने बुक किया है ना तब से ही दिखा रहा है। मतलब ये क्या दिक्कत वाली बात है, जब हमारे पास स्कूटर आया तब सोना चाहिए था, अच्छा रहता कि मतलब इस दिन मेरे पास स्कूटर आया। स्कूटर हमारे पास जो आया था वो डेट कुछ और थी, बुकिंग की डेट जो कुछ और थी, बुकिंग वाला डेट यहाँ पर शो हो रहा है। तो ये चीज़ है। अभी आप देख सकते हैं लोकेशन मैं अच्छा खासा यूज कर रहा हूँ, परफेक्टली काम कर रहा है। तो लोकेशन शुरुआत में मेरे पास तीन चार दिन काम नहीं किया, मैंने उसके लिए वीडियो ऑलरेडी बनाया था, उसके बाद से अपने आप काम करना चालू किया। मैं स्कूटर को रिबूट बहुत ही ज़्यादा कम करता हूँ, लगभग जब से आया तब से तीन बार मैंने रिबूट किया। आप करना चाहें करते रहिए, बट हम नहीं करते हैं, कोई मतलब मुझे नहीं लगता।
अगर कभी लगता है ज़रूरत पड़ती है तो कर लेते हैं, नहीं तो नहीं। जब लगता है कि मतलब गाड़ी में कुछ ऐसा डाउट लगता है तो रिबूट मार देते हैं, उस टाइम पे मारते हैं। तीन बार मुझे डाउट हुआ तभी मारे थे, उसके पहले नहीं, बिना डाउट के कभी रिबूट नहीं मारे। जैसे कि एक बार मेरा पासवर्ड ऐसे ऑटोमेटिक पासवर्ड जब भी डाला फिर पासवर्ड मांग रहा था, उस टाइम पे मैंने ऐसा किया था, ऑटोमेटिक सही हो गया। तो ऐसी कुछ प्रॉब्लम आती है तो आप कर सकते हैं, बाकी नहीं हो तो कोई मतलब नहीं बनता है रिबूट करने का। और अपने आप ये सही हो गया तो काम करने लगा। मैंने लोकेशन ऑलरेडी बहुत जगह डाल डाल के गया तो कहीं पे एक्यूरेट काम कर रहा था, कहीं पे एक्यूरेट नहीं काम कर रहा था। तो ये थी आपकी दो अपडेट जो कि देनी थी। पहली तो MoveOS 3 जल्दी से जल्दी आए, देर आए, लेकिन थोड़ा जल्दी भी आए देर भी आए, कोई दिक्कत नहीं कि बढ़िया आए, अच्छा खासा चले, मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ। और जो दूसरी अपडेट थी मैंने आपको बता दी कि हम लोगों ने मेहनत जो किया उसके लिए। और तीसरी अपडेट भी मैं आपको इस वीडियो में दे ही देता हूँ। तीसरी अपडेट ये है कि इन लोगों का पूरा का पूरा प्लानिंग है, फोकस है आ, कार बनाने के ऊपर। तो कार का पूरा काम चल रहा है, बहुत सारा कुछ बन चुका है और देखते हैं कब तक उसका अपडेट आता है। तो ऑलरेडी भावेश सर ने तो ट्वीट कर दिया है कि ये लोग एक स्पोर्टी लुक का कार बना रहे हैं, तो वो भी देखते हैं कब तक आता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जो भावेश सर ने ऑलरेडी ट्वीट किया उसको भी एक बार देख लीजिए। तो ये सामने आपको दिख जाएगा, भावेश सर ने ट्वीट कर रखा है, we are going to build the sportiest car ever build in India. तो एक स्पोर्टी लुक वाला कार बना रहे हैं इंडिया में। अब देखते हैं लॉन्चिंग के बाद कैसा रहता है, क्योंकि ईवी ईवी का फर्स्ट कार और स्पोर्टी लुक में तो पहली बार आ रहा है। अब देखना ये है कि कैसा ये रहता है। ओला जो लोग नहीं लिए, जो लोग नहीं चलाए, वो लोग हो सकता है कि इससे निगेटिव हों, लेकिन लेने के बाद जब आप चलाएंगे इसको ना, तो भाई साहब मैं सच बता रहा हूँ, आप पूरे जो भी आपके डाउट होंगे, जो भी क्वेश्चन होंगे, वो लगभग तो ख़त्म ही हो जाए। क्योंकि मैंने इसको जब चला रहा हूँ मैं, तो वो जो फील होता है ना वो अलग ही लेवल का होता है। बाकी बॉडी इसकी उतनी भी कमज़ोर नहीं जितनी लोग सोचते हैं, तो कमज़ोर उतनी नहीं है, मतलब ठीक ठाक है। अब प्लास्टिक बॉडी है तो आप समझ ही सकते हो, बाकी गिरेगी तो स्क्रैच तो आना ही आना है, कहीं रगड़ करेगा तो स्क्रैच तो आएगा ही आएगा, तो स्क्रैच से बचा करके आपको रखना है। और बॉडी कोई ख़राब हो तो उसका पूरा पैनल ही चेंज होगा। मेन जो पैनल महंगे महंगे हैं वो फ्लोर बोर्ड वाला पैनल महंगा है, उसके अलावा बाकी जो पैनल है थोड़े सस्ते सस्ते हैं। इसका जो आगे का हेडलाइट है ना वो काफ़ी महंगा है, छः हज़ार का अकेले पड़ता है। तो ये सब थोड़ा सोच समझ करके आपको ड्राइव करना अच्छे से। और इंश्योरेंस आपका एक साल में दो बार क्लेम कर सकते हैं, तो एक साल का जो इंश्योरेंस होता है ना वो फुल फुल इंश्योरेंस होता है, तो उसको आप दो बार क्लेम कर सकते हैं छः छः महीने पे। तो ये पूरा टाइमिंग होता है। आप बताइए आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। अगर पूरा वीडियो आप देख चुके हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपको अभी तक ओला में से कौन सा फीचर आपको सबसे अच्छा लगता है और कौन सा फीचर आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज करते हैं। अभी आप देखेंगे यहाँ पर ऐसे लोकेशन में लिखने लिखता हुआ आ चुका है सर्चिंग फॉर जीपीएस।
तो ये चीज़ है, ये नेटवर्क इशू है, ये देखते हैं कब तक सॉल्व होता है। मैं तो चाहता हूँ जल्दी से जल्दी सॉल्व हो। तो यहाँ पर ये वाला इशू बहुत सारे लोगों को फेस होता है कि गाड़ी चलते चलते अगर लोकेशन आप पे हैं तो सर्चिंग फॉर जीपीएस ऐसे लिखा हुआ आने लगता है। और एक मुझे ये प्रॉब्लम देखिए अभी फ़िलहाल में चालू हो गया कि 90 मीटर बाद मुझे मुड़ना है, फिर लिख दिया सर्चिंग फॉर जीपीएस, तो ऐसे करता रहता है कभी-कभी। और ये एक समस्या वाली बात है, मतलब आ, कोई भी अपडेट करिए बढ़िया से करिए, टाइम लीजिए अच्छे से। देखिए MoveOS 2 जो है इसमें जीपीएस लगभग 90% लोगों का सही से काम नहीं कर रहा है। मैं अपनी पर्सनली बात नहीं कर रहा हूँ, बहुत सारे लोग के ऑलरेडी कमेंट आते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो न इस फीचर को यूज भी नहीं करते, तो एक प्रकार से यूजलेस फीचर बन जाता है। अ, अगर अच्छे से काम करे तो यूजलेस नहीं बनता, लोग यूज करने लगते हैं। क्योंकि मैं तो बहुत ज़्यादा लोकेशन यूज करता हूँ। अभी मेरे गाड़ी में जो है ना यहाँ पे, इसमें तो मैंने ये कर रखा है, फ़ोन में ऑलरेडी लोकेशन चालू है गूगल वाला, तो वो काम कर रहा है, भले इसमें वाला बेकार कर रहा हो, तो मुझे इससे कोई मतलब नहीं, क्योंकि वहाँ जहाँ मैं जा रहा हूँ वहाँ का मुझे एड्रेस एग्जैक्ट नहीं पता है, तो मुझे लोकेशन पे करना ही पड़ा। तो यहाँ पे किया हूँ, बट यहाँ पर जो दिखा रहा है ना वो उस हिसाब से मैं कहीं और ही पहुँच जाऊँगा, तो इसलिए वजह से मैंने अपने फ़ोन का चालू किया। अभी मैं रुकूँगा, रुकने के बाद से थोड़ा सा कंफर्मिंग चेक करेंगे, उसके बाद से निकलेंगे। तो फ़िलहाल मैं ऐसी प्रॉब्लम इसमें आ रही है, तो आप एक बार देख लीजिए। ये फीचर जो है ना इस तरीके का काम यहाँ पे करता है जीपीएस वाला। बाकी सब कुछ ठीक ठाक है, बाकी सब किसी चीज़ में कोई डाउट नहीं है, नहीं कोई दिक्कत है। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हमें सपोर्ट करिए, आपको हर एक प्रकार की वीडियो मिल जाएगी देखने को।